Hey friend, welcome back to my YouTube channel Mr. Dkay. And आज हम जिस शेयर के बारे में बात करेंगे वह poonawalla fincorp ltd. जी हाँ, आज इसने अपना क्वार्टर फोर रिजल्ट क्लियर कर दिया है, तो इसी बात पर हम चर्चा करेंगे इसका क्वार्टर फोर रिजल्ट कैसा आया है और इसने क्या डिविडेंड अनाउंस किया वो भी मैं आपको बताऊंगा। अगर बात करूँ मैं डिविडेंड की, तो आप देखोगे इसने जो डिविडेंड अनाउंस किया वो चालीस पैसे पर इक्विटी शेयर से यानी ट्वेंटी परसेंट से डिविडेंड अनाउंस किया है। तो आइए आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए मैं सीधे आपको इसका जो है क्वार्टर फोर रिजल्ट दिखा देता हूँ। आप देखो जो टोटल वैल्यू दी गई है इन रुपीज़ लाख में दे रखी है, लेकिन मैं आपको जो वह करोड़ में कन्वर्ट करके बताऊँगा। तो आप देखोगे अब की बार जो इसका टोटल रिवेन्यू है, टोटल इनकम आप जिसको बोल सकते हो, अब की बार जो रहा है वो आप देखोगे पाँच सौ उनतीस करोड़। प्रीवियस क्वार्टर की मैं बात करूँ तो वहाँ पर आप देखोगे पाँच सौ पंद्रह करोड़। तो प्रीवियस क्वार्टर से अब की बार हमें जो इसके रिवेन्यू में जंप देखने को मिला है, ये अच्छी बात है। अगर बात करूँ मैं प्रीवियस मार्च क्वार्टर की, तो वहाँ पर आप देखो पाँच सौ सतासी करोड़, तो वहाँ से हमें जो है ना इसके आप देख सकते हो, अगर वाई ऑन वाई की मैं बात करूँ तो हमें जो इसके रिवेन्यू में गिरावट देखने को मिली है। अगर बात करें हम इसके एक्सपेंस की यानी टोटल खर्चों की, तो आप देखोगे अब की बार जो इसके खर्चे रहे हैं वो है तीन सौ पिचहत्तर करोड़ के, और प्रीवियस क्वार्टर की मैं बात करूँ तो वहाँ पर आप देखोगे तीन सौ उनासी करोड़ के हमें जो है टोटल खर्चे देखने को मिले थे। लेकिन प्रीवियस मार्च क्वार्टर की मैं बात करूँ तो वहाँ पर आप देखोगे जो टोटल खर्चे थे वो थे चौदह सौ उनचास करोड़। जी हाँ, चौदह सौ उनचास करोड़ हमें जो है खर्चे देखने को मिले थे। तो आप देख सकते हो क्वार्टर ऑन क्वार्टर हमें जो है इसके एक्सपेंसेस में गिरावट देखने को मिली। अगर बात करूँ मैं वाई ऑन वाई की, तो वहाँ से भी हमें जो इसके एक्सपेंसेस में गिरावट देखने को मिली, ये अच्छी बात है। अब हम बात करते हैं इसके नेट प्रॉफिट या फिर लॉस की। तो आप देखोगे अब की बार जो इसका नेट प्रॉफिट या लॉस रहा है वो आप देख सकते हो। अब की बार हमें जो है ना प्रॉफिट देखने को मिला है। जो प्रॉफिट हुआ है वो आप देखोगे एक सौ अठारह करोड़ का। प्रीवियस क्वार्टर की मैं बात करूँ तो वहाँ पर आप देखोगे छियानवे करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला था। और प्रीवियस मार्च क्वार्टर की अगर बात करूँ तो वहाँ पर आप देखोगे छः सौ सैंतालीस करोड़ का हमें जो है लॉस देखने को मिला था। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी हमें जो जंप देखने को मिला। अगर बात करूँ वाई ऑन वाई की, तो वहाँ से भी हमें जो प्रॉफिट में अच्छा खासा जंप देखने को मिला है, ये बहुत अच्छी बात है। अगर बात करें हम इसके ईपीएस की यानी अर्निंग पर शेयर की, तो आप देखोगे अब की बार जो इसका ईपीएस रहा हुआ है एक रुपये पचपन पैसे। प्रीवियस क्वार्टर में आप देखोगे एक रुपये छब्बीस पैसे। और प्रीवियस मार्च क्वार्टर की अगर बात करूँ तो वहाँ पर आप देखोगे माइनस के चौबीस पैसे। जी हाँ, सॉरी माइनस के चौबीस रुपये। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी जंप और जो वाई ऑन वाई भी हमें जो इसके ईपीएस में जंप देखने को मिला है। तो आप देखोगे इसका जो क्वार्टर फोर रिजल्ट है बहुत अच्छा है, कंपनी को जो है ना बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ है प्रीवियस क्वार्टर से भी और प्रीवियस मार्च क्वार्टर से, तो आप देखोगे बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हो क्वार्टर फोर रिजल्ट अच्छा है। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। And thank you for watching the video.